स्मरणीय तथ्य, राष्ट्रीय, एक, उत्तरी सिक्किम में किस झील में बादल फटने से तीस्ता नदी में अक्टूबर 2023 के प्रथम सप्ताह में भयंकर बाढ़ आई, लोहनक झील। सेना के 23 जवानों सहित लगभग 120 लोगों की मृत्यु हो गई। तीस्ता तीन हाइड्रोपावर प्रोजेक्ट का 60 मीटर ऊँचा बाँध ढह गया। दिक्चू, सिंगतम और रांगपो शहर पानी में डूब गए। सिक्किम को जोड़ने वाला नेशनल हाईवे एनएच टेन भी बह गया। दो, भारत के किस राज्य ने 2 अक्टूबर 2023 को जातीय सर्वेक्षण के आंकड़े जारी किए तथा इस प्रकार का सर्वेक्षण जारी करने वाला प्रथम राज्य बना बिहार। बिहार में जातीय गणना का प्रारंभ 7 जनवरी 2023 को हुआ और इसकी रिपोर्ट 2 अक्टूबर 2023 को प्रकाशित हुई। तीन, किस भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री को सर्वोच्च दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से अक्टूबर 2023 में सम्मानित किया गया? वहीदा रहमान। पचास वर्षों से अधिक के फिल्मी करियर में लगभग 90 फीचर फ़िल्म वहीदा रहमान ने की। ये पद्म भूषण और पद्मश्री के साथ साथ राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार और फिल्मफेयर अवार्ड से सम्मानित हैं। इनकी पहली फ़िल्म तेलुगु में रोजुलू 1955 थी। चार, दस अक्टूबर 2023 को जारी हुरुन इंडिया रिच लिस्ट में शीर्ष स्थान किस उद्योगपति को प्राप्त हुआ है? मुकेश अंबानी। भारत के सबसे धनी व्यक्तियों को उनकी कुल संपत्ति के आधार पर रैंक दी जाती है। सूची में रुपए एक हज़ार करोड़ से अधिक की कुल संपत्ति वाले 1319 व्यक्ति शामिल हैं। गौतम अडानी एंड फैमिली का दूसरा स्थान है। पाँच, किस मलयालम भाषा की फ़िल्म को छियानवे ऑस्कर या एकेडमी अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ विदेशी फ़िल्म कैटेगरी में सम्मिलित होने के लिए भारत की ओर से आधिकारिक रूप से चुना गया है? 2018 Everyone is a hero. 2018 Everyone is a hero के निर्देशक जूडे एंथनी जोसेफ हैं। ये फ़िल्म केरल में आई बाढ़ से संबंधित है। छह, रणजी ट्रॉफी विजेता सौराष्ट्र व शेष भारत की टीमों के बीच अक्टूबर 2023 में राजकोट में खेले गए फाइनल मैच में विजयी रहकर किसने ईरानी कप जीता? शेष भारत। जाल ईरानी की स्मृति में उन्नीस 60 में पहला टूर्नामेंट हुआ था, जिसमें रणजी ट्रॉफी विजेता टीम और रेस्ट ऑफ़ इंडिया के बीच मैच हुआ था।
सात, किस तमिल लेखिका को उनके 2019 के संस्मरण सूर्य वामसम के लिए सरस्वती सम्मान 2022 से अक्टूबर 2023 में सम्मानित किया गया? शिवशंकरी। शिवशंकरी 36 उपन्यास एवं 48 लघु उपन्यास 150 कहानियों 15 यात्रा संस्मरण आदि की लेखिका हैं, जिनमें से अनेक पर फ़िल्म बन चुकी है। उन्नीस सौ सतासी में दूरदर्शन से प्रसारित लोकप्रिय कार्यक्रम सुबह की भी लेखिका शिवशंकरी हैं। आठ, भारत सरकार ने किस केंद्रीय लोक उपक्रम को 12 अक्टूबर 2023 को नवरत्न कंपनी का स्तर प्रदान किया है? Rail India Technical and Economic Services Limited, RITES Limited. Rail मंत्रालय के अंतर्गत राइट्स लिमिटेड एक रेलवे कंसल्टेंसी कंपनी है। इसका व्यापार 55 देशों में है। नवरत्न स्तर पाने वाला यह सोलवां केंद्रीय लोक उपक्रम है। नौ, उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर अक्टूबर 2023 में क्या कर दिया गया है? माँ बेल्हा देवी धाम प्रतापगढ़ जंक्शन। इसी प्रकार अंतु स्टेशन का नाम माँ चंद्रिका देवी धाम अंतु और विश्वनाथगंज स्टेशन का नाम शनिदेव धाम विश्वनाथगंज बदलकर कर दिया गया है। दस, भारत के विदेश मंत्रालय ने किस अधिकारी को संयुक्त राष्ट्र और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में भारत का स्थायी प्रतिनिधि 16 अक्टूबर 2023 को नियुक्त किया है? अरिंदम बागची। भारतीय विदेश सेवा के उन्नीस बैच के अधिकारी बागची को मार्च 2020 में विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता के रूप में नियुक्त किया गया था। बागची ने जिनेवा में इंद्रमणि पांडे का स्थान लिया है। ग्यारह, भारत की कौन प्रसिद्ध लेखिका एवं परोपकारी महिला ग्लोबल इंडियन अवार्ड पाने वाली पहली महिला बनी सुधा मूर्ति। इन्फोसिस के सह संस्थापक एन आर नारायण मूर्ति की पत्नी सुधा मूर्ति को टोरंटो, कनाडा में कनाडा इंडिया फाउंडेशन द्वारा पचास हज़ार डॉलर के प्रतिष्ठित ग्लोबल इंडिया अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया। सुधा मूर्ति ने ये धनराशि टोरंटो विश्वविद्यालय के फ़ील्ड इंस्टीट्यूट को प्रदान कर दी। बारह, पूर्वोत्तर के किस राज्य में पहला मेडिकल कॉलेज अक्टूबर 2023 में खुला है? Nagaland. Nagaland Institute of Medical Science and Research का उद्घाटन 14 अक्टूबर 2023 को कोहिमा में किया गया।
तेरह, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रदेश की नदियों में पाई जाने वाले किस जंतु को 7 अक्टूबर को राज्य जलीय जंतु घोषित किया है? Ganga dolphin. Ganga dolphin Ganga, Yamuna, Chambal और राप्ती आदि नदियों में मिलती है। उत्तर प्रदेश में इनकी संख्या लगभग 2000 है। चौदह, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी सीबीआई ने 19 अक्टूबर 2023 को साइबर क्राइम की जांच के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया? ऑपरेशन चक्र दो। अमेजन और माइक्रोसॉफ्ट की शिकायत पर 11 राज्यों में छिहत्तर स्थानों पर छापे मारे गए, जिसके द्वारा क्रिप्टो करेंसी धोखाधड़ी के मामले में ऑपरेशन चक्र दो चलाया गया। पंद्रह, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 20 अक्टूबर 2023 को किस पहली रैपिड रीजनल ट्रेन का उद्घाटन किया? रैपिडेक्स नमो भारत। निर्माणाधीन Delhi Ghaziabad Meerut regional rapid transit system के प्रथम चरण साहिबाबाद दुहाई डिपोट का उद्घाटन किया। इसे रैपिडेक्स और बाद में नमो भारत नाम दिया गया है। पृष्ठ संख्या सत्तर। अंतर्राष्ट्रीय। एक, मालदीव में सितंबर 2023 में संपन्न राष्ट्रपति के लिए निर्वाचन में वर्तमान राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोलिह को हराकर कौन जीता? Mohamed Muizzu. Progressive Party of Maldives के मोहम्मद मुइज्जू वर्तमान में देश की राजधानी माले के मेयर हैं तथा 17 नवंबर 2023 को पद ग्रहण करेंगे। उन्हें चीन का समर्थक माना जाता है। मुइज्जू ने चुनाव जीतने के बाद भारत के साथ रिश्तों को कम करने का वादा किया था। दो, नॉर्वे के किस साहित्यकार एवं नाटककार को 2023 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा 5 अक्टूबर 2023 को की गई है? जॉन फॉसे। जॉन फॉसे के उपन्यास, कविता, निबंध और नाटकों का 50 से अधिक भाषाओं में अनुवाद हुआ है। इनके उपन्यास a new name, Septology six seven international Booker पुरस्कार के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था। तीन, ईरान में महिलाओं के अधिकारों के लिए संघर्षरत जेल में बंद किस महिला को 2023 का शांति के लिए नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा 6 अक्टूबर को की है? नरगिस मोहम्मदी। नरगिस मोहम्मदी मानवाधिकार संगठन defenders of human rights centre की वॉइस प्रेसिडेंट हैं। उन्हें ईरान की महिलाओं के उत्पीड़न के खिलाफ लड़ाई और सभी के लिए मानवाधिकारों और स्वतंत्रता को बढ़ावा देने की उनकी लड़ाई के लिए सम्मानित किया गया है। नरगिस जेल में 31 वर्ष की सजा भुगत रही हैं।
चार, फिलिस्तीन के किस संगठन ने इजराइल पर अचानक 7 अक्टूबर 2023 को गाजा पट्टी से आक्रमण कर दिया, जिससे इजराइल ने युद्ध घोषित कर दिया? हमास। गाजा पट्टी भूमध्य सागर के पूर्वी तट पर इजराइल और मिस्र की सीमा से लगा लगभग दो मिलियन की जनसंख्या वाला लगभग तीन सौ पैंसठ वर्ग किलोमीटर का फिलिस्तीनी क्षेत्र है। लेकिन ये हमास, जिसे कुछ राज्य आतंकी संगठन कहते हैं, के अधीन है। पाँच, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अक्टूबर 2023 में बच्चों के लिए मलेरिया की किस नई वैक्सीन के प्रयोग की अनुशंसा की है? R twenty one slash matrix M. R twenty one slash matrix M malaria की दूसरी वैक्सीन है, जिसे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने स्वीकृति दी है। इससे पूर्व 2021 में R T S S slash A S zero one vaccine को स्वीकृति दी गई थी। छह, विख्यात साहित्यकार सलमान रुश्दी को 22 अक्टूबर 2023 को जर्मनी में किस प्राइज से सम्मानित किया गया? Peace prize of the German book trade. विवादित पुस्तक सैटनिक वर्सेस के लेखक सलमान रुश्दी को पच्चीस हजार यूरो का जर्मन शांति पुरस्कार फ्रैंकफर्ट में सेंट पॉल चर्च में प्रदान किया गया। सात, किस हॉलीवुड फिल्म अभिनेता एवं निर्माता को नवंबर 2023 में भारत का Satyajit Ray lifetime achievement award प्रदान किया गया है? माइकल डगलस। 1999 में स्थापित सत्यजीत रे अवार्ड विश्व सिनेमा में योगदान के लिए जाना जाता है। माइकल डगलस द्वारा निर्मित द सिंड्रोम, द गेम एवं अभिनीत Wall Street, Basic Instinct, Traffic आदि प्रसिद्ध फिल्में हैं। आठ, अक्टूबर 2023 में प्रकाशित वर्ल्ड हंगर इंडेक्स विश्व के लिए कितना आकलित किया गया है? 18.3। 2023 का विश्व हंगर इंडेक्स 18.3, 2015 के जीएचआई स्कोर 19.1 से कम है, जो कि मध्यम माना जाता है। भारत के लिए 2023 में 28.7, 2015 में 29.2, 2008 में 35.5 और 2000 में 38.4 रहा है। भारत की 2023 में रैंक 111 है। 9 17 अक्टूबर 2023 को जारी Mercer CFA Institute Global Pension Index 2023 के अनुसार किस देश का पेंशन सिस्टम विश्व में सर्वश्रेष्ठ है? नीदरलैंड्स।
नीदरलैंड्स के इंडेक्स का मान पिचासी है। इसके बाद तिरासी दशमलव पाँच आइसलैंड तथा इक्यासी दशमलव तीन डेनमार्क का है। अर्जेंटीना का मान बयालीस दशमलव तीन सबसे कम है। भारत का इंडेक्स मान पैंतालीस दशमलव नौ, जो कि नीचे से अर्जेंटीना और फिलीपींस के बाद तीसरे स्थान पर है। दस, सूर्य का चक्कर लगा रहे मंगल एवं बृहस्पति ग्रह के बीच स्थित किस क्षुद्र ग्रह के अध्ययन के लिए नासा ने 13 अक्टूबर 2023 को अपना स्पेसक्राफ्ट भेजा है? साइके। साइके स्पेसक्राफ्ट नाम से ही साइके क्षुद्र ग्रह, जो कि अति महत्वपूर्ण धातुओं जैसे आयरन, निकिल आदि से संपन्न है, का अध्ययन करेगा, जिससे ग्रहों के निर्माण की जानकारी होगी। ये अगस्त दो हज़ार उनतीस में साइके एस्टेरॉयड का चक्कर लगाना प्रारंभ करेगा। 11 एशियाई पैरा खेल 2022 अक्टूबर 2023 में कहाँ आयोजित किए गए? हांगझू, चीन। चौथे एशियन पैरा गेम्स का आयोजन 22 से 28 अक्टूबर 2023 तक चीन में हांगझू में संपन्न हुआ। इससे पूर्व ये खेल 2018 में जकार्ता, इंडोनेशिया, 2014 में दक्षिण कोरिया तथा 2010 में हांगझू चीन में संपन्न हुए थे। 12 किस लोकप्रिय खेल स्पर्धा को 128 वर्ष बाद ओलंपिक खेल 2028 में सम्मिलित किए जाने का निर्णय अक्टूबर 2023 में लिया गया है? क्रिकेट। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने क्रिकेट के साथ साथ लेक्रोसे, बेसबॉल, सॉफ्टबॉल, फ्लैग फुटबॉल और स्क्वैश को भी लॉस एंजलिस ओलंपिक खेल 2028 में शामिल किया है। तेरह, कौन सा देश इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेलगन का सफल परीक्षण करने वाला पहला देश अक्टूबर 2023 में बना है? जापान। जापानी मैरीटाइम सेल्फ डिफेंस फोर्स ने एक अपतटीय प्लेटफॉर्म से मध्यम कैलिबर समुद्री इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेलगन का सफल परीक्षण 17 अक्टूबर को किया है। जापान इसे जमीन और समुद्र दोनों ही जगहों पर प्रयोग करेगा। चौदह, अरब सागर में अक्टूबर 2023 में आए किस साइक्लोन ने तटीय क्षेत्रों में नुकसान पहुंचाया? साइक्लोन तेज। इंडिया मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट के अनुसार साइक्लोन तेज ने 24 से 26 अक्टूबर तक यमन और ओमान के तटीय क्षेत्रों को भारी बारिश से प्रभावित किया। 15 इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का सत्र अक्टूबर 2023 में कहाँ आयोजित किया गया? Mumbai, Bharat. International Olympic committee का 141वां सत्र भारत में 40 वर्ष बाद संपन्न हुआ। इससे पूर्व नई दिल्ली में उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था। एक सौ उनचालीसवां सत्र बीजिंग, चीन में हुआ था। पृष्ठ संख्या इकहत्तर।